हेलो फ्रेंड्स, unbox service में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोग थक गए हैं, Fish आपका बार बार मर रहा है, आप लोग पानी चेंज कर रहे हैं, दो तीन दिन में ही पानी चेंज कर रहे हैं, फिर भी आपका Fish मर जा रहा है, तो ये वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं आज आप लोग को दो पॉइंट बताऊंगा, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इसको करना ही पड़ेगा तभी आपका Fish बच पाएगा। आप लोग जो मेरा Fish देख रहे हैं, ये दो साल से मेरे साथ है, इसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा, ये हेल्थी लाइफ जी रही है। आप लोग देख सकते हैं, अभी मैं इसके सामने हूँ तो ये कितना खाना मांग रहा है मेरे से, आप देख सकते हैं। मैं इसको इतना खाना देता हूँ फिर भी ये मुझसे, जब भी मैं इसके पास जाता हूँ ये मांगती रहती है। चलिए मैं बिना देरी के हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। आपको पहला पॉइंट ध्यान देना है कि आपको जब भी Fish खरीद के लाना है तो आपको इस तरह का एयर पंप खरीदना ही पड़ेगा। अगर आप लोग इस तरह का एयर पंप नहीं लगाएंगे तो Fish मर जाएगी, उसको ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगा, क्योंकि पानी के अंदर दो तीन दिन का ही ऑक्सीजन होता है। अगर बबल्स नहीं आएंगे तो उसमें ऑक्सीजन नहीं बन पाएगा, इसलिए आप लोग ध्यान दीजिएगा। इस तरह का मशीन आप लोग खरीद लीजिएगा, ये दो सौ तक आ जाता है, दो सौ रुपये के अंदर में। आप लोग को दूसरा पॉइंट सबसे इम्पोर्टेंट है, ये आपको Fish को सफिशिएंट खाना देना है। आप लोग को दुकानदार बता देंगे कि दो दाना तीन दाना आपको दे देना सुबह शाम, इसमें काम नहीं चलेगा, आपको छः बार खाना देना है। अगर आप लोग goldfish रखते हैं तो आपको छः दाना छः बार देना है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा Fish को। आप लोग देख सकते हैं मैं छः सात बार देता हूँ खाना, फिर भी जब भी मैं इसके पास जाता हूँ तो खाना मांगने लगता है। इसको सफिशिएंट खाना चाहिए, ये काफ़ी एनर्जी वेस्ट करती है। आप लोग प्लीज़ इसको सफिशिएंट खाना दें ताकि ये लंबे लाइफ जी सकें। और मेरे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं काफ़ी कम टाइम में आपको सफिशिएंट जानकारी देता हूं। आपको मैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो बनाता हूं। आप लोग मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं, आपको काफ़ी तरह का वीडियो मिल जाएगा। इसलिए प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आप लोग के लिए आगे भी वीडियो बनाता रहूँ। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.